आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्त, हमारे पास भी जो प्रश्न है ये कहता है कि एक गोलीय दर्पण जिसका वक्रता केंद्र C है पर एक किरण ए सी बी आपतित होती है, यह किरण किस दिशा में परावर्तित होगी। अब दोस्तों जो किरण है ए सी बी अर्थात वह किरण वक्रता केंद्र से होते हुए जा रही है। अब इसका किरण आरेख देख लेते हैं दोस्तों। अब दोस्तों प्रश्नानुसार हमने गोलीय दर्पण जो कि एक अवतल दर्पण है हमने मान लिया, जिसका मुख्य फोकस एफ, वक्रता केंद्र C तथा ध्रुव ओ है। अब दोस्तों हमें कहा गया है कि एक किरण ए सी बी अर्थात एक किरण है जो इसके वक्रता केंद्र से होते हुए जा रही है, तो परावर्तन के पश्चात इस वो किधर मुड़ेगी, उसकी दिशा क्या होगी ये बताएँ दोस्तों। अब दोस्तों जो वक्रता केंद्र है उससे होते हुए जा रही है, तो वक्रता केंद्र का गुण होता है दोस्तों, वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात उसी दिशा में वापस चली जाती हैं। अब ये क्या होता है देखते हैं दोस्तों। पहले जो वक्रता केंद्र होता है दोस्तों वह उस गोले का केंद्र होता है जिस गोलीय दर्पण का ये दर्पण भाग होता है। अब जो इस अगर ये किरण यहाँ पर आपतित होती है वक्रता केंद्र से होते हुए, तो इसका जो अभिलंब होगा इस बिंदु P पर वो भी इसके समानांतर होगा, क्योंकि जो अभिलंब होता है किसी गोले का या किसी वृत्त का जो अभिलंब होता है वो उसके केंद्र से उस बिंदु को मिलाता है जिस बिंदु पर अभिलंब बनाया गया। अब दोस्तों हमें दर्पण का एक नियम होता है जिसके अनुसार आपतित किरण का कोण परावर्तित किरण के कोण के बराबर होता है। अब कि आपतित किरण है, आपतित कोण है शून्य अंश, तो परावर्तित किरण भी होगी उससे शून्य अंश का कोण बनाएगी इस अभिलंब से। अब ये तभी संभव है जब ये किरण वापस उसी दिशा में लौट जाएगी, अर्थात दोस्तों परावर्तन के पश्चात जो किरण है वो वापस उसी दिशा में लौट जाएगी। इस प्रश्न को तो फिर समझते हैं दोस्तों। एक गोलीय दर्पण जो कि एक अवतल दर्पण है उसका वक्रता केंद्र C है, एक किरण ए सी बी आपतित होती है अर्थात वक्रता केंद्र से होती हुई आपतित होती है, तो ये किरण उसी दिशा उसी दिशा में वापस लौट जाएगी क्योंकि वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात उसी दिशा में वापस चली जाती हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।